Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में आपको स्टाइलिश अंब्रेला फ्रॉक की कटिंग एंड स्टिचिंग करना बताऊंगी। इस फ्रॉक को बनाने के लिए मैंने तीन मीटर फैब्रिक का यूज किया है। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे, तो इसके लिए हमें कपड़े को चार भागों में करना है। इस तरह टॉप पार्ट की विड्थ रखी है मैंने दस इंच पर, और जो बाकी का कपड़ा बचता है हमारा बाजू में आएगा। टॉप पार्ट की लेंथ रखी है मैंने साढ़े पंद्रह इंच पर। मार्जिन लगा देंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। शोल्डर का मार्जिन लगाएंगे सात इंच पर, और जहाँ पे हमने शोल्डर का मार्जिन लगाया है वहाँ से हम आर्म होल की लेंथ लेंगे साढ़े छः इंच पर। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना लेना है। आर्म होल में गहराई देंगे, जितने भी आपकी आर्म होल की लंबाई हो उसको हाफ करना है, और जहाँ से हमारा हाफ हुआ है वहाँ से हम गहराई दे देंगे। फ्रंट पार्ट में गहराई देंगे अंदर की तरफ, आधे इंच पर मार्जिन लगाएंगे अंदर की तरफ और गहराई दे देंगे। इस कुर्ती में हम अंगरखा पैटर्न बनाएंगे। सबसे पहले हम बैक नेक की कटिंग करेंगे। बैक नेक की लंबाई रखी है मैंने तीन इंच पर और बैक नेक को डीप रखा है एक इंच पर, और यहाँ पर हम गोलाई दे देंगे इस तरह। फिटिंग का मार्जिन लगाएंगे। फिटिंग में चेस्ट की लंबाई है बत्तीस इंच पर। बत्तीस का हमें यहाँ पर चौथा भाग लेना है। बत्तीस का चौथा भाग लेंगे आठ इंच पर और डेढ़ इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। कमर की लंबाई ले रही हूँ सात इंच, यहाँ पर भी डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे। सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे और मार्जिन के अकॉर्डिंग कटिंग कर देंगे। इस तरह हमें टॉप पार्ट की कटिंग कर लेनी है। बैक पार्ट को हटाएंगे, फ्रंट पार्ट को सेंटर से फोल्ड करेंगे, नेक को कट करेंगे। फ्रंट नेक को डीप में रख रही हूँ मैं छः इंच पर, आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। इंची टेप को हमें इस तरह तिरछा रखना है। इस तरह तिरछा रख देंगे और मार्जिन तक हमें एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। और मार्जिन लगाने के बाद कटिंग कर देंगे।
इस तरह फ्रंट पार्ट में हमने जो आर्मोल पर मार्जिन लगाया था उसको कट करेंगे। टॉप पार्ट और बाजू की कटिंग होने के बाद जितना भी कपड़ा बचता है हमारा बॉटम पार्ट में आएगा। बॉटम पार्ट में मैंने दो मीटर फैब्रिक का यूज किया है। बॉटम पार्ट की विड्थ रखी है मैंने बयालीस इंच पर और इसकी लंबाई रखी है बयालीस इंच पर। तो इस तरह हमें दो पीस कट कर लेने हैं। किसी भी एक कोने को उठाएंगे और ट्रायंगल शेप देंगे। इस तरह हमें ट्रायंगल शेप दे देना है। कमर का मार्जिन लगाएंगे। यहाँ पर कमर की लंबाई है अट्ठाईस इंच पर। अट्ठाईस का हमें यहाँ पर चौथा भाग लेना है। अट्ठाईस का चौथा भाग लेंगे सात इंच पर और एक इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। यहाँ पर जो मार्जिन लगाना है हमें आठ इंच पर लगाना है। आठ इंच पर मार्जिन लगा देना है दोनों कोनों पे और इन मार्जिनों को एक दूसरे से मिला देंगे इस तरह। जहाँ पे हमने कमर का मार्जिन लगाया है वहाँ पे हम इस स्टेप को रखेंगे और बॉटम पार्ट की लेंथ लेंगे। बॉटम पार्ट की लेंथ ली है मैंने तैंतीस इंच पर, जो आधा इंच नीचे की तरफ फोल्ड होगा और आधा इंच ऊपर की तरफ मार्जिन में आ जाएगा। टोटल जो बॉटम पार्ट बनकर तैयार होगा बत्तीस इंच पर तैयार होगा। उसमें से साढ़े चौदह इंच की हमारी कुर्ती आएगी। टोटल जो फ्रॉक बनकर तैयार होगी साढ़े छियालीस इंच पर तैयार होगी। इंच टेप को हमें कॉर्नर पर रखना है और इस मार्जिन को फॉलो करते हुए पूरे में मार्जिन लगा देना है। मार्जिन लगाने के बाद कटिंग कर देंगे। इस तरह हमें मार्जिन के अकॉर्डिंग बॉटम पार्ट की कटिंग कर लेनी है। बाजू की कटिंग करेंगे। सबसे पहले हमें कपड़े को दो भागों में करना है, चार भागों में करेंगे इस तरह। इस बाजू में हम आर्मोल में प्लेट डालेंगे, तो इसके लिए हमें इसकी विड्थ रखनी है दस से ग्यारह इंच पर। बाजू की लेंथ रखी है मैंने साढ़े पंद्रह इंच पर। डेढ़ इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे इलास्टिक के लिए।
कफ के लिए मार्जिन लगाएंगे। तो सबसे पहले हम आर्मोल में मार्जिन लगाएंगे। आर्मोल की विड्थ ले रही हूँ मैं चार इंच पर। यहाँ पर हम प्लेट डालेंगे तो आर्मोल की लेंथ हमें ज़्यादा लेनी है तो चार इंच पर मार्जिन लगा देंगे। जहाँ पे हमारे बाजू की खुली साइड है वहाँ पे हम नीचे की तरफ मार्जिन लगाएंगे पाँच इंच पर, इस तरह। और इन दोनों मार्जिनों को हमें इस तरह मिला देना है। मार्जिन लगाने के बाद cutting कर देंगे। सेंटर में कट लगा देंगे। इस तरह हमें बाजू की cutting कर लेनी है। यहाँ पर हम प्लेट डालेंगे। cutting करने के बाद sitiching करेंगे। सबसे पहले हम नेक को तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर पट्टियाँ कट की है। इन पट्टियों की चौड़ाई रखी है मैंने डेढ़ इंच पर। तो इस तरह हमें फ्रंट और बैक पट्टी कट कर लेनी है। पट्टी को हम किस प्रकार से स्टिच करेंगे वो मैं आपको सिलाई मशीन पर अटैच करना बताऊंगी। सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट को तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमें टॉप पार्ट को उल्टी साइड की तरफ करना है और इस पट्टी को हमें सीधी साइड की तरफ रखना है। इस तरह सीधी साइड की तरफ रख देंगे और सिलाई लगा देंगे। इस तरह हमें नेक तक पट्टी को स्टिच कर लेना है। पट्टी को अटैच करने के बाद यहाँ पर हम छोटे छोटे कट लगा देंगे और कट लगाने के बाद पट्टी को सीधी साइड की तरफ डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। पट्टी को स्टिच कर देना है। दूसरी पट्टी को स्टिच करेंगे। सबसे पहले हम मार्जिन लगाएंगे। इस पट्टी को हमें इस तरह रख देना है। इस तरह रख देना है और रखने के बाद यहाँ पर हम मार्जिन लगा देंगे। इस तरह टॉप पार्ट को उल्टी साइड की तरफ करेंगे और इस पट्टी को हमें सीधी साइड की तरफ रखना है। जिस तरह हमने दूसरी पट्टी को स्टिच किया था उसी के अकॉर्डिंग हमें इस पट्टी को भी स्टिच कर लेना है। और सीधी साइड की तरफ हमने जो मार्जिन लगाया था उस मार्जिन के ऊपर इस पट्टी को हम रख देंगे और सिलाई लगा देंगे नीचे तक।
इस तरह पट्टी को स्टिच कर देंगे। उसके बाद सीधी साइड की तरफ पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे पूरे में। पट्टी को सीधी साइड की तरफ डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है पूरे में। यहाँ पर हम फैब्रिक बटन का यूज करेंगे। बैक नेक को बनाएंगे। बैक नेक को उल्टी साइड की तरफ करेंगे और इस पट्टी को हमें सीधी साइड की तरफ रखना है और रखते हुए सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर हम छोटे छोटे कट लगा देंगे। पट्टी को सीधी साइड की तरफ डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे पूरे में। इस तरह हमें बैक नेक को बना लेना है। टॉप पार्ट को बनाने के बाद बाजू को तैयार करेंगे। बाजू में मैंने विड्थ रखी है 10 इंच पर। आर्मोल में प्लेट डालेंगे तो इसके लिए हमें 5 इंच पर मार्जिन लगा देना है। दोनों साइड हमें 5 इंच पर मार्जिन लगा देना है। और यहाँ पर प्लेट डालने के बाद हमें जो आर्मोल की लेंथ रखनी है वो 8.5 इंच पर रखनी है। जहाँ पर हमने मार्जिन लगाया था वहाँ से हम प्लेट को स्टार्ट करेंगे और दूसरे मार्जिन तक प्लेट डाल देंगे। यहाँ पर हमें आधे आधे इंच की प्लेट डालनी है। मार्जिन तक प्लेट डाल देंगे। इस तरह हमें प्लेट डाल देनी है और यहाँ पर जो आर्मोल की लंबाई रखनी है हमें वो 8.5 इंच पर रखनी है और इसी अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू को तैयार करेंगे। टॉप पार्ट को तैयार करने के बाद शोल्डर को अटैच करेंगे। फ्रंट पार्ट के ऊपर बैक पार्ट को सीधी साइड की तरफ रख देंगे। इस तरह दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और सिलाई लगा देंगे।
इस तरह हमें शोल्डर को अटैच कर देना है। बाजू को अटैच करेंगे, टॉप पार्ट को सीधी साइड की तरफ रख देंगे और बाजू को भी इसके ऊपर हमें सीधी साइड की तरफ ही रखना है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और सिलाई लगा देंगे पूरे में। और इसी अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू को स्टिच करेंगे। बाजू को स्टिच कर लेना है। बाजू में इलास्टिक डालेंगे। सबसे पहले हमें इलास्टिक को मेजर करना है। जितने भी इलास्टिक की चौड़ाई हो उसी के अकॉर्डिंग हमें कपड़े को फोल्ड करना है। यहाँ पर इलास्टिक की चौड़ाई आधे इंच पर है तो आधे इंच की दूरी पर नीचे से कपड़े को फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे पूरे में। इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू को स्टिच करेंगे। इस तरह हमें बाजू को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। इलास्टिक को डालेंगे। सेफ्टी पिन की हेल्प से एक साइड की तरफ डालते हुए इलास्टिक को दूसरी साइड की तरफ हम निकाल लेंगे। एक साइड की तरफ डालते हुए इलास्टिक को दूसरी साइड की तरफ निकाल लेना है। दोनों कोनों को मिलाएंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे ताकि हमारा इलास्टिक निकले नहीं। और इसी अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू को तैयार करेंगे। दोनों बाजू को तैयार कर लेना है। उसके बाद बॉटम पार्ट में टॉप पार्ट को स्टिच करेंगे। बॉटम पार्ट को सीधी साइड की तरफ रख देंगे, सीधी साइड की तरफ रख देंगे और टॉप पार्ट को इसके ऊपर हमें सीधी साइड की तरफ रख देना है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे, सिलाई लगा देंगे। इस तरह हमें फ्रंट और बैक दोनों पार्टों को तैयार कर लेना है। फिटिंग में इस मार्जिन लगाएंगे। जितने भी आपके टॉप पार्ट की विड्थ हो उसको हमें हाफ कर लेना है और जहाँ से हमारा हाफ हुआ है वहाँ पे हम मार्जिन लगा देंगे। ये हमारा सेंटर हो गया। फिटिंग में चेस्ट की लंबाई बत्तीस इंच पर है। एक पार्ट में मार्जिन हमारा सोलह इंच पर लगेगा। आठ को हमें सेंटर में रखना है और आठ इंच उस साइड और आठ इंच इस साइड मार्जिन लगा देना है। कमर का मार्जिन लगाना है सात इंच इस साइड और सात इंच उस साइड मार्जिन लगा देना है। फिटिंग का शेप दे देंगे दोनों साइड। फिटिंग में सिलाई लगाने से पहले बेल्ट को स्टिच करेंगे। जहाँ पे हमने टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को स्टिच किया था, हमारी जो सिलाई आई थी वहाँ पे हमें बेल्ट को रखना है इस तरह। और इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरे बेल्ट को रखेंगे, सिलाई के ऊपर रख देंगे।
इस तरह रखते हुए सिलाई लगा देंगे नीचे बॉटम तक और बॉटम पार्ट को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे पूरे में। इस तरह हमें बॉटम पार्ट और फिटिंग में सिलाई लगाते हुए बेल्ट को स्टिच कर लेना है। इस बेल्ट की हेल्प से आप अपनी फ्रॉक को टाइट लूज भी कर सकते हैं। इस टाइप की फ्रॉक बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है।